दोपहर प्राइम टाइम में नेपाल से बड़ी खबर, जहां charles shobhraj को 19 साल बाद नेपाल की जेल से आज रिहा कर दिया गया। कड़ी सुरक्षा के बीच आज charles shobhraj को सेंट्रल जेल से बाहर लाया गया, जहां जेल अधिकारियों ने कागजी कार्रवाई के लिए इमिग्रेशन अधिकारियों को सौंप दिया है। charles shobhraj की रिहाई एक दिन टल गई थी, क्योंकि इमिग्रेशन अधिकारियों ने कहा था कि उनके पास shobhraj को ठहराने के लिए कोई जगह नहीं है। shobhraj 2003 से काठमांडू की जेल में उम्र कैद की सजा काट रहा था। उसे नेपाल में अमेरिकी महिला की हत्या का दोषी ठहराया गया था।